ट्यूटोरियल के अंदर यूनिग्राफिक्स में बनाने वाले हैं ये मॉडल, ठीक है। ये मॉडल इसमें हम बनाएंगे। यहाँ से मैं आपको इसके व्यूज़ दिखा देता हूँ जिससे आपको समझने में आसानी होगी। ये वाला जो आप व्यूज़ देख रहे हैं, ये वाला जो आप व्यू देख रहे हैं, ये इसका ये वाला व्यू है। ये सेक्शन में दिखाया हुआ है लेकिन मैं आपको ऐसे दिखा रहा हूँ। ये इस तरीके का बना हुआ है। और इसके बाद ये इसका साइड व्यू है, अगर आप इसको देखेंगे ये इसका साइड व्यू है, ये वाला व्यू जो है, और ये इसका व्यू है बैक साइड में। तो ये बैक साइड से कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने इसके कुछ व्यूज़ शो किए हुए हैं, आप उन्हें देख सकते हो। तो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं नए पेज से। यहाँ से रिफ़्रेश करता हूँ और रिफ़्रेश करने के बाद फाइल में चलते हैं, न्यू पर क्लिक करेंगे, न्यू पेज लेंगे, डायमेंशन को मिलीमीटर्स में रहने देंगे। आप मॉडल का आप नाम डाल सकते हो और यहाँ डेस्टिनेशन जहाँ आप सेव करना चाहते हो, और ओके प्रेस करेंगे। ओके प्रेस करने के बाद सबसे पहले एक प्लेन लेते हैं जिसमें हम इसको बनाने वाले हैं और इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमारे पास, मैं इसमें क्या करने वाला हूँ, ये वाला जो स्केच है ये एक बहुत बढ़िया ट्यूटोरियल है उन बच्चों के लिए जिन्हें स्केच बनाने में प्रॉब्लम होती है या फिर जो बिल्कुल अभी बिगिनर्स हैं, सीख रहे हैं, तो वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। एडवांस तो कर लेंगे लेकिन बिगिनर्स बच्चों के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिए। तो ये मैं कुछ इस तरीके से बना देता हूँ, ठीक है। ये बनाने के बाद यहाँ से इसका डायमेंशन है, इसकी टोटल लेंथ है यहाँ से 63, ठीक है। तो यहाँ से ये डायमेंशन को हम लोग कर देंगे 63, ठीक है। 63 करने के बाद देखिए टोटल है इसका 60, ठीक है। ये वाला 63 है इसकी लेंथ और ये टोटल है इसका 60। तो यहाँ पे इसकी जो हाफ वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 30, ठीक है। 30 के बाद इसे जूम करेंगे, जूम करेंगे, लाइन लेंगे और ये मैंने इसको ओके कर दिया। इसको मैं कर देता हूँ हॉरिजॉन्टल ताकि ये सीधा हो जाए और यहाँ से इसको कंस्ट्रक्शन लाइन में कन्वर्ट कर देते हैं। चलते हैं इस वाले पार्ट के ऊपर और बनाते हैं ये वाला पार्ट। यहाँ से सर्कल उठाते हैं और यहाँ कहीं पे मैं एक सर्कल बनाता हूँ। ये सर्कल रहेगा रेडियस 3 का, मीन्स ये रहेगा 6 डायमीटर का, ठीक है। यहाँ से हम लोग इसको वैल्यू असाइन कर देते हैं 6 डायमीटर, यहाँ से 6 और एंटर। क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पर मेरे पास कुछ डायमेंशन है। देखिए नीचे से 7.5 है और ये वाला पोर्शन आपके पास में लगभग 3 का है, 3 का ये है और बाकी का 7.5। तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, 7.5 प्लस 3, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास में वैल्यू हो जाएगी 10। अंदर कितना है ये 4.5 है, अगर यहाँ से देखोगे तो इसको हम लोग करते हैं 4.5 और एंटर। एंटर करने के बाद आपको यहाँ से लाइन लेनी है, इस पोर्शन से ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से, फिर इस पोर्शन से ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से और इसको कट करेंगे। कट करने के बाद यहाँ से हम लोग ट्रिम उठाएंगे। ट्रिम उठाने के बाद ये सारा ट्रिम कर देंगे और इसे कर देंगे फिनिश। यहाँ से इतना बनाने के बाद आपको सेम प्रोफाइल को नीचे करना होगा मिरर। मिरर करने के लिए मैं यहाँ से लेता हूँ कनेक्टेड कर्व्स। कनेक्टेड कर्व्स किस लिए ले रहा हूँ, ताकि एक ही बार में ही सारा सेलेक्ट हो जाए। सेंटर लाइन हमारे पास ये रहेगी, आ, सेंटर लाइन नहीं हो रही सेलेक्ट, कोई बात नहीं। तो फिर दोबारा से हम लोग यहाँ पर करते हैं मिरर। मिरर के लिए मैं यहाँ पर कनेक्ट कर्व ना लेकर सिंगल कर्व यहाँ पर लूँगा और ये मैं एक एक करके कर्व्स को सेलेक्ट करूँगा जो भी मैं मिरर करना चाहता हूँ, ठीक है ना। आप भी ऐसे ही सेलेक्ट करें। सेंटर लाइन ये हो जाएगी और इसको अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद इसको साइड में आते हैं और ये टोटल है हमारा 18 एम एम की चौड़ाई में। तो यहाँ से इसको हम लोग एक्सट्रूड करेंगे, ठीक है ना। यहाँ से मैं वैल्यू रखूँगा 9 की, 18 है, 18 को हम लोग 9 कर देंगे और सिमेट्री वैल्यू कर देंगे, ठीक है ना। तो ये 18 हो जाएगा। <clears throat> 18 होने के बाद आप इसे अप्लाई कर देना, ओके कर देना, इसके नीचे से कर देंगे हाइड, ठीक है ना। ये जो स्केच है इसको हाइड कर देते हैं। हाइड करने के बाद हमें ये वाले फेस पर ये वाला पोर्शन बनाना है। आप देख सकते हो इसे कि ये लगभग four, four point, four point five का है, तीन एम एम इसकी थिकनेस है। और ये देखिए टोटल तो है 21, बीच का है 18, तो ये हो गए 18, 19, 20, 21, यानी कि 3 का डिफरेंस आ रहा है। 1.5 इधर है और 1.5 इधर की तरफ हो जाएगा, सीधी सी कैलकुलेशन है। तो आप ये काम भी कर सकते हो और चाहे तो आप इसको यहाँ से बनाकर एक्सट्रूड भी कर सकते हो। आपके पास दोनों ही ऑप्शन है, तो दोनों ही ऑप्शन है, आप कैसे भी कर सकते हो। चाहे तो आप इसको इस तरीके से बना लीजिए, तीन एम एम यहाँ डाल दीजिए, 4.5 यहाँ डाल दीजिए, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आपका ये बन जाएगा, ठीक है। तो हम लोग एक काम यही करते हैं कि स्केच लेते हैं, सिंपल एक रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं, कुछ भी नहीं बनाना पड़ेगा, इजीली आपका काम हो जाएगा। यहाँ तक बना दिया मैंने। यहाँ तक बनाने के बाद इसकी जो ये मोटाई है ये थ्री एम एम है। और इसको अप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। अप्लाई करने के बाद फिनिश करेंगे और एक्सट्रूड करेंगे और इसको कितना रखेंगे, यहाँ से कट करते हैं, दोबारा से रिफ़्रेश करते हैं। ये वाला जो हमारे पास पार्ट रहेगा, इसको फिर से कैंसिल करेंगे। ये इन्फीरियर कर्व्स की जगह आपको लेना रीजन बाउंड्री, ये वाला पार्ट और ये अंदर वाला पार्ट आपको कितना रखना है 1.5, क्योंकि हमने कैलकुलेट किया था 3 आया था। इन फ्रंट की जगह आप लोग यूनाइट कर देंगे इसको और ओके कर देंगे। इसी तरीके से आप सिमिलर जो चीज़ करेंगे, एक्सट्रूड को सिलेक्ट करेंगे जो भी आपने एक्सट्रूड किया है, और यहाँ से आप मिरर उठाएंगे। मिरर करने के लिए आपका ये जो सेकंड, ये जो सेंटर वाला प्लेन है इसको आप सेलेक्ट कर लेना, तो आपको मिरर दूसरी साइड में मिल जाएगा। सिमिलरली ये वाला पार्ट बना लेते हैं, स्केच करते हैं इसी पोर्शन के ऊपर और ओके करते हैं। ओके करने के बाद यहाँ से आपको बना लेना है ये वाला एक रेक्टेंगल। तो यहाँ से एक रेक्टेंगल मैं ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ। इस रेक्टेंगल की जो लेंथ है वो हमें गिवन तो नहीं है, पर यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा कहीं हमारे पास में कुछ है क्या। नहीं, यहाँ पर भी गिवन नहीं है। आ, ये देखिए पूरा कितना है 18, ठीक है, और ये पूरा कितना है 21। तो ये लगभग हो जाएगा हमारा 18, और नहीं इसमें से नहीं हो पाएगा ये। हम्म, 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 हम्म। सबसे पहले ना इसको यहाँ से हम लोग 4.5 देते हैं डायमेंशन, इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक ये रहेगा 4.5, ठीक। ये वाली जो डायमेंशन है ये रहेगी इसकी 3, ठीक है। अब इसका ये वाला पोर्शन देखो 2.25, ये तो 18 के साथ में रहेगा, 18 के साथ ये रहेगा इस, और यहाँ पर एक बार इसको देख लेते हैं स्लॉट, ठीक है। ये जो स्लॉट है ये हमारा है 7.5, 7.5, हाँ नहीं नहीं ये 7.5 नहीं है, ये हमें चेक करना पड़ेगा एक बार। तो हम लोग एक काम करते हैं, जैसे यहाँ से 4.5 है तो यहाँ से 4.5 कर देंगे, ठीक है। तो 4.5 करने के बाद हमारा ये काम हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से 4.5 दिया है तो यहाँ से भी हम लोग इसको 4.5 ही कर देंगे, ठीक है, 4.5 एंटर। तो ये हमारे पास की जो डायमेंशन है वो सेट हो जाएगी। इसको नीचे ही मिरर कर लेते हैं, साथ ही साथ एक ही बार में ये कट हो जाएगा। और इसके लिए हमको ये सेलेक्ट करनी पड़ेंगी, ये आप एजेस सेलेक्ट कर लेना। सेंटर लाइन जो होगी वो ये वाली होगी, आप इसे अप्लाई कर देंगे, कैंसिल कर देंगे और इसे फिनिश कर देंगे। फिनिश करने के बाद यहाँ से स्केच को सेलेक्ट किया, एक्सट्रूड को सेलेक्ट किया और ये पीछे की तरफ आप पूरा इसको कर देना और यहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट कर देना, ठीक है ना।
तो इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट करके अप्लाई कर देंगे तो ये यहाँ से कट जाएगा इतना पार्ट। इसके बाद इसके अंदर बात आती है, हम लोगों को इसके अंदर ये वाला पोर्शन बनाना है। ये वाला पोर्शन इसके अंदर हम लोग क्रिएट करेंगे, तो इसके लिए हम मिडल वाला प्लेन ही यूज़ करेंगे। मिडल वाला प्लेन यूज़ करते हैं और सेंटर में कहीं पे एक सर्कल बनेगा। ये अट्ठारह का रेडियस है तो यानी कि ये थर्टी फोर का हो जाएगा और इसे कर देंगे ओके। <clears throat> नीचे से ये थर्टी वन पॉइंट फाइव का रहेगा, तो यहाँ से और यहाँ तक इसको हम लोग करेंगे थर्टी वन पॉइंट फाइव और इसे कर देते हैं क्लोज़। क्लोज़ करने के बाद इसको सेंटर में लेकर आते हैं। सेंटर में लाने के लिए आपको हॉरिजॉन्टल एक पॉइंट लेना पड़ेगा, तो ये सेंटर में आ जाएगा। ये फुल्ली कंस्ट्रेंट हो गया। अब इसके बाद आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ पर, उसके बाद ये सर्कल ड्रॉ करना है। यहाँ पर हम लोग एक सर्कल ड्रॉ करते हैं, सेवन पॉइंट फाइव है तो ये लगभग पंद्रह का हो जाएगा, ठीक है ना। और इसको हम लोग टेंजेंट कर देते हैं सर्कल के साथ में, तो यहाँ से टेंजेंट उठाते हैं इस सर्कल के साथ में, ये वाला टेंजेंट हो जाएगा। लेकिन अभी भी ये देखिए मूव कर सकता है नीचे की तरफ, वही हमें चाहिए। यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि इससे टेंजेंट होगी। अब लाइन ड्रॉ करने का पर्पज़ ये है कि हम इसको देख सकें कि ये है कितना। देखिए सेवन पॉइंट फाइव है ये लगभग, ठीक है। अगर आप नीचे वाले पॉइंट से देखें तो सेवन पॉइंट फाइव आएगा। तो इस पॉइंट से और यहाँ तक हम इसको रखते हैं वर्टिकल में और इसको कर देंगे सेवन पॉइंट फाइव एंटर, ठीक है। सेवन पॉइंट फाइव कर दिया, ये आपका फिक्स हो चुका है, ठीक है ना। अब ये कहीं नहीं जाएगा। इसके बाद इसी तरीके से इसी स्टेप में हम लोग मिरर करेंगे और सेंटर लाइन रहेगी ये मिरर हो गया आपका। <clears throat> अब इसमें कुछ करना नहीं है आपको, इन दोनों को कंबाइन कर देना। कंबाइन किस लिए कर देना, क्योंकि ये पोर्शन तो कटना ही है, एक्स्ट्रा पोर्शन है। उसके बाद यहाँ से टेंजेंट लाइन हम लोग डाल देते हैं। तो टेंजेंट लाइन के लिए यहाँ कहीं से शुरू करेंगे और यहाँ कहीं पे हम लोग टेंजेंट करेंगे, फिर यहाँ से कट किया और इसके बाद यहाँ से कर दूंगा मैं ट्रिम। और ये भी ट्रिम कर देते हैं, तो हमारे पास कुछ ऐसी शेप आ जाएगी। यहाँ से आपको फिनिश करना है। और अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में 18 है, है ना, 18 है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस है 2.25। तो हम क्या करेंगे कि 2.25 को 18 में से लेस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग खोलते हैं कैलकुलेटर, 2.25 प्लस 2.25 माइनस हम लोग कर देंगे इसको 18, तो ये 13.5 बचेगा हमारे पास में, ठीक है ना, 13.5 बचेगा ये अंदर वाला, ठीक है ना। ये बाहर वाला तो हमारे पास पूरा ही कटेगा, ये वाला जिगजैग पोर्शन, लेकिन ये अंदर से भी थोड़ा अलग है। तो फ़िलहाल एक काम करते हैं, एक्सट्रूड लेते हैं और यहाँ से रीजन बाउंडेड कर्व रखेंगे तो ये बाउंड हो जाएगी इस तरीके से। तो इस तरीके से आप इसको दोनों ही साइड में आप इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। सब्ट्रैक्ट कर दिया। सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, फिर दोबारा से अपना स्केच लेना है। एक्सट्रूड में जाएंगे तो ये स्केच हाईलाइट हो जाएगा, इसको सेलेक्ट करेंगे और इसको करेंगे 13.5, ठीक है, 13.5 रखेंगे। यहाँ से ये वैल्यू हम करते हैं ज़ीरो और इस वैल्यू को हम लोग करते हैं सिमेट्री, सॉरी इसमें 13.5 को डिवाइड बाय 2 करना पड़ेगा तब ये इसके अंदर आएगा, ठीक है ना। ये बिल्कुल इसके अंदर आकर सेट हो जाएगा और इसे आप अप्लाई कर देना, ये अंदर से कुछ ऐसा कट जाएगा। इससे कर देते हैं हम लोग हाइड स्केच को, यहाँ से हाइड हो गया, ये हमारा पोर्शन रेडी हो गया। अब इसमें एक ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट हम लोग बना लेते हैं फटाफट से। स्केच लेना और इस वाले पे क्लिक करना और इसे करना ओके। यहाँ से आप एक इस तरीके का एक स्केच बना लेना। ठीक है ना, और ये ऊपर गया, ये नीचे गया। अब इसकी जो हाइट है वो देख लेते हैं पहले। ये बाहर वाला डायमीटर है 22.5, तो 22.5 डिवाइड बाय 2 इसको रखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा डायमेंशन चेंज हो गया, कोई बात नहीं। अब ये जो बाहर वाला डायमीटर है, ये बाहर वाला डायमीटर है 18 का, तो इसको हम लोग 18 का हाफ कर देंगे, 18 डिवाइड बाय 2, ठीक है। अब इसके बाद इसकी जो हाइट है टोटल, ये कितना है 19.5, तो 19.5 इसको कर देंगे क्लोज, 19.5, ठीक है। और ये वाला थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे ले आना, ये 4.5 हो जाएगा। तो यहाँ से डायमेंशन लेना, ये और ये, इसको आप हॉरिजॉन्टल रखेंगे और ये हो जाएगा 4.5, 4.5 हो गया। यहाँ पर आपके पास में 1.5 की फिलेट लगी हुई है ऊपर नीचे, तो यहाँ से हम लोग फिलेट पे भी चलते हैं और साथ ही साथ हम लोग फिलेट भी लगा देते हैं, हमें बाद में नहीं लगाना पड़ेगा।
ठीक है, इस तरीके से फिलेट लगा के इसको कर देना कैंसिल। और ये प्रोफाइल हमारी बन गई है, इसे कर देंगे फिनिश। फिनिश करने के बाद रिवॉल्व कर देंगे इसको और ये वाला हम लोग रखेंगे सेंटर वाला। इसको यूनाइट की जगह यूनाइट ही करना पड़ेगा, यूनाइट की जगह कुछ और नहीं आ सकता। और इसको हम लोग हाइड करते हैं स्केच को। ये वाला स्केच हमारा रेडी हो गया। अब इसके अंदर एक चौबीस की डेप्थ में बारह डायमीटर का होल है, तो होल में चलते हैं और यहाँ पर हम सिंपल वाला होल लेंगे, जनरल होल ऑप्शन में सिंपल होल लेंगे और इसका डायमीटर होगा बारह और डेप्थ होगी इसकी चौबीस और नीचे की जो टिप एंगल है ये होगी ज़ीरो। तो यहाँ से थोड़ा सा आप इसको इस पोर्शन पे ले जाके रख दीजिए और ये आपका काम हो जाएगा। ठीक है, बारह डायमीटर और इसे अप्लाई कर देंगे। ओके, इसी बीच हम हमारे पास में एक और आता है जो कि पंद्रह डायमीटर का है, तो होल में जाना है और हमको यहाँ से पंद्रह डायमीटर कर लेना है और देखिए इसके सेंटर पे जाना है। जैसे ही इसका सेंटर हाईलाइट होगा आपको वहाँ पर इसको प्लेस कर देना है, तो आपके ये दो होल क्रिएट हो जाएंगे एक ही साथ में। ठीक है, इतना क्रिएट हो गया। अब यहाँ से कोई मिडल प्लेन उठा लेना जो कि बेस वाला है और इसे ओके कर लेना। ओके करने के बाद आपको एक होल 4.5 डायमीटर का यहाँ पे डालना पड़ेगा। ठीक है ना, यहाँ पे 4.5 का होल डाल देंगे और इसको कितना रखेंगे हम लोग, ये ऊपर से 12 का इसका डायमेंशन रहेगा यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, 12 का डायमीटर इसका रहेगा। इसको सेंटर में लेकर आते हैं हॉरिजॉन्टल से, आ, ये वाला सेंटर पॉइंट रहेगा और ये वाला सेंटर पॉइंट रहेगा। तो इस तरीके से गाइस आपका ये मॉडल क्रिएट होता है। तो I hope आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। ठीक है, जो भी बिगिनर स्टूडेंट्स हैं वो उनके लिए मैं ज़्यादातर अपलोड करता हूँ, तो क्योंकि बिगिनर्स के लिए ही कम है, बाकी तो आपके एडवांस बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन बिगिनर्स को एकदम से एडवांस वो नहीं बना पाते हैं। तो इसलिए इस तरीके के मॉडल्स पे आप प्रैक्टिस करके यूनिग्राफिक्स में आप परफेक्ट हो सकते हो। ठीक है ना, इसी तरीके के ट्यूटोरियल्स को फॉलो कीजिए। मैं अपने चैनल पे इसी तरीके के ट्यूटोरियल डालता हूँ। जो स्टूडेंट्स वीक हैं या फिर जिनको थोड़ा सा कम समझ में आता है उनके लिए बहुत बढ़िया मॉडल है और इसी तरीके से मॉडल आप प्रैक्टिस करते रहिए। Okay, thank you.